हेलो फ्रेंज, कॉंसेप्ट अपकटिंग चनल पर आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों के लिए मैं फिर से लेकर आ गई हूँ एक बहुत इंट्रिस्टिंग पेपर फ्लावर डिजाइन तो चलिए फ्रेंज, ज्यादा ताका जहांकिना करके वीडियो सुरू करते हैं तो देखिए फ्रेंज, यहाँ पर हमने 8 सेमी का 13 सरकल लिये है और 3 इंटो 20 सेमी का 13 पेपर कट किये हैं तो सबसे पहले हम इस सरकल को इस तरह से बीच में से मोड़ेंगे और फिर और एक पर इस तरह से मोड़ लेंगे और उसके बाद इसको पर इस तरह से ड्रो कर लेंगे और फिर इस तरह से कट कर लेंगे तो फ्रेंज, इससे पहले भी आमने और भी पेपर रट बनाया हैं हमने वो सारे वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दिये हैं अगर आप लोग को सारे वीडियो को देखना चाहते हो तो वासे देख सकते और हमारे साथ हर वक्त चुड़े रहने के लिए फेस्बुक और इंस्टाग्राम पर फोलो करो हमने उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे दिये हैं और फिर ऑपोजिट साइट से भी इस तरह से कट कर लेंगे तो देखिए फ्रेंड्स हमें टेक इसी तरह से साइट को छोटो छोटो ट्राइंगल सेप में बना लेना है और फिर हमें इस तरह से मोड लेना है और उसके बाद हमें पेपर फ्लावर की साइट को इस तरह से थोड़ा थोड़ा मोड लेना है और उसके बाद हमें ठीक इसी तरह से पेपर फ्लावर को कलर कर लेना है तो फ्रेंड्स अब लोग इसी तरह से इस पेपर फ्लावर को बहुत इजीली बना सकते हो तो देखिए फ्रेंड्स हमने पेपर फ्लावर को कलर कर लिए है और अब हम 3x27 पेपल को इस तरह से रोल कर लेंगे और उसके बाद हम पेपल स्टिक के लास्ट हिस्से को इस तरह से कट कर लेंगे और फिर पेपल स्टिक के ऊपर पेपर फ्लावर को इस तरह से जोइन कर देंगे तो देखिये फ्रेंड्स फाइनली हमने पेपर फ्लावर को बना लिए है थैंक यू फ्रेंड्स हमारे साथ वीडियो के एंट तक जुरे राने के लिए हमारी इस वीडियो को लाइक, एंसर करें और कॉमेंट करके बताईए आप लोगों को ये वीडियो कैसा लगा और हमारे कॉंसेप्ट आपका टिंग चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन अन कर दीजिए तकि हमारे वीडियो सबसे पहले आपके पास्पोर्चे थैंक्यों फ्रेंज, थैंक्स पर राचिंग, भाई